तो हेलो स्टूडेट्स आज हम लोग लेक्टे आए हैं आइनिक इकिलिब्रियम का नेक्स्स टॉपिट ठीक है आज हम लोग बढ़ेंगे क्या और उसके बाद हम लोग एक्स्पेंड करेंगे क्या वाटर के बारे में ठीक है तो अपने पनी नौट्बूक ओपन कर लीजिए बड़ा इंपोर्टेंट लेक्टे आज का ठीक है चलो समझते हैं क्या है टॉपी का नाम ऑस्थ वर्ट्स डिलूशन लोग तो कोई फैंटिस थे जिनका नाम क्या था ओस्ट्वर्ट तो उन्होंने सबसे पहले लोग मास एक्शन को एप्लाई किया इसमें आयोनिक तो ओस्थ वर्ट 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 कुए घंपिलग क्या है असमें इनन आोनिक इकिलिबिवन पहली बाक दी दूसरी बात था कि यो विख डिलुशियू लो है लाओलज एस के लिए अप्लिए न हमते काया है चलो जो बात अच्छे से समझागी अब बात यह है कि इस लोग का स्टेटमेंट क्या है या फिर यह लोग है क्या तो वस्ट वर्ड भाई साब ने इक बात बोली कहते है कि अगर आप एक वीक एलेक्ट्रोलाइट को डिलूट करोगे तो उसका जो डिग्री ओफ डिसोशेशन है उसका डिग्री ओप अधिशन है या इसका अलफा है वो क्या हो जाता है इंक्रीज हो जाता है सिंपल सी बार ठीक है तो मैंने आपको बोल दिया की तीजिएगा मैं यहा यह इंक्रीज कब होगा वैन डिलूशन क्या होगा इंक्रीज होगा यह सिंपल सी बात उनों ने बोली क्लियर है कोई दिकत नहीं है चलो अप ही हम लोग इसको आगे थोड़ा सा एक्स्प्लें करते हैं चलो लेक्ट हमने क्या देलिया एक वीक एलेक्टोलाइट लिए ठीक अब देखो अब देखो अब यह पुजिटीव प्लस में बी नेकितिव यह पाज के लिए को इसो नहीं है अब देखो अपोडिंटू एलेमें अब यह पताने से पहले चलो पॉंसेट्रेशन में रहता है अब देखो इनिशली इनिशली कब वेंटी वाज जीरो वेलर किया ओई ने इसका सब अब पॉर्स के आखेल योगारें होगें आपर नहीं यह कितना होगया सी माइनस आगे कितना है वन है तो सी अलफा कहने क्लियर है नौ अपोडिंग टू नौ अपोडिंग टू लोग आफू मास एक्षन क्या मुखता है कि जो किसके इक पुदा जाएगा इंटू नेगितिव का कॉंसेंट्रेशन कितना है लगादो एंटू नेगितिव का कॉंसेंट्रेशन कितना है अगर मैं यहां से कोमन ले लोओ तो अंदर क्या बिचा है एक सी से एक सीघंसर आप करतो तो हमारे पास यह क्या है हमारे पास आगया के इस इक्वाल टू यह कितना होगा है C alpha square upon 1 minus alpha, ठीक है, किसके पूल आगया, C alpha square upon 1 minus alpha, अब देखो weak electrolyte है, तो उसका जो degree of dissociation क्या होता है, alpha क्या होता है, बहुत ही कम होता है, तो क्या दिखुँ मैं, now, now, for weak electrolytes, alpha होता है, it is very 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 less than 1, ठीक है, अगर alpha very very less than 1 है, then alpha can be neglected, इसका मतलब क्या हुआ, it means, 1 minus alpha approximately equal to, कितना हो गया, 1 हो गया, तो ये equation क्या बन गया है, क्या होता है, क्या होता है, क्या होता है, c alpha square, c alpha square upon 1 minus alpha तो कितना हो गया, 1 हो गया, तो मारे पास क्या है, k is equal to c alpha square आगया, तो नहीं clear है, equation number क्या देदो, इसको 1 देदो, तो एक weak electrolyte का, जो k है, dissociation constant है, वो यहांपर क्या हो गया है, c alpha square, चलो, अब देखो, alpha क्या है, degree of dissolution, यह statement कहा देता है, क्या होता है, यहां से alpha दीता है, तो alpha square कितना हुआ, इस c multiply में यहां पर कि divide में, क्या हो गया, k upon 1 minus c, clear है, तो फिर alpha कितना हो गया, alpha, यह square यहां पर आके, तो आपका एलफा है अब अब आपके हम लोग क्या लगा देगे डारेक्ट्ली प्रपोशनल का सांड लगा देगे ठीक है क्या हो जाएगा रूट और वन अपों सी या या एलफा इन्वस्ट पर्पोर्शनल टू रूट अफो सी अब देखो कॉंसेंट्रेशन आप गॉंसेंट्रेशन किस時 के इता हो सैंट्री टीक łat01 किसके जबल्यू के किसके दो रश्वल्यू पता घुश्ड है नहीं पन तो याश्य है dubete अब यह N का है, number of moles of solute, यहां पर हमने जो electrolyte लिया, electrolyte का concentration तो fix लिया, हम तो सरफ water add कर रहे हैं उसको dilute करने के लिए, और electrolyte तो add नहीं की है, इसका मतलब यह number of moles of solute N यहां पर क्या है, constant है, तो यह अगर constant है और equal है, तो इसका जाएगा C is inversely proportional to B, simple, तो concentration इसके inversely proportional की volume के, तो मैं यहां पूट कर दूँ, तो जो alpha है, वो क्या जाएगा, it is, अब C is inversely proportional to B, तो क्या रहेगा, alpha is directly proportional to B, ठीक है, volume के directly proportional है, और volume सब बढ़ेगा, जब आपको dilution करोगे, तो मने इसका हो, volume means dilution, ठीक है, इसका मतलब क्या होगा, alpha is directly proportional to root of dilution, इसके इसके आपता लगा, directly proportional है, कि dilution बढ़ेगा, तो alpha, यानि degree of ionization of weak electrolyte बढ़ेगा, means alpha बढ़ा, कब? जब dilution बढ़ा, तो यही क्या है, और यही क्या है आपका, यही आपका post-order dilution law, कानि प्लियर है, toastful dilution law, it is applicable for weak electrolyte, और यह क्या बोलता है, कि on diluting, या on dilution of a weak electrolyte, the degree of ionization, या degree of dissociation of that weak electrolyte, increases, कहानी बिल्कुल क्लियर है, कोई दिक्तित नहीं है, ठीक है, आपको, उतार दीजिए इसको अच्छे से, फिरों लोग आगे बढ़ता है, चलो, तो अब मैं इसको मिटाने जा रहा हूँ, खीक है, तो मिटा के क्या लिखे, सबसे पहले तो मैं यहाँ से मिटा रहा हूँ, पहली बात तो नोट करने वाली है, कि यह B electrolyte के लिए ही है, दूसरी बात ही है, कि क्या लिखोगे, क्या लिखोगे, कि अगर आपने infinite dilution किया, क्या लिखा मेरे, on, infinite, या at infinite dilution, at infinite dilution. अगर आपने dilution infinite कर दिया, तो आपका alpha कितना हो गया, 100% हो गया, और या फिर में को बोलतों किस के equal हो गया, one के equal हो गया, पहली point तो यह बात है, दूसरा point क्या है, कि तो concentration है, it should be, it should be taken, in terms of normality, normality की terms में आपको concentration लेना चाहिए, अगर आपको accurate result चाहिए, ठीक है, तो दो point अच्छे हमने note कर लिए, ठीक है, अब एक काम करते है, इस OSTVOLT dilution low का, हम लोग क्या करते हैं, application करते हैं, तब तर इसको कार देचे अच्छे से आप लोग, ठीक है, अब इसको को लोग विटा जेते हैं, और अब आगे हम लोग चलते हैं, इसके उपर, application of a OSTVOLT dilution low, I think आपको बड़ा इसी समझ आ रहा होगा, ठीक है, तो कोशिशिक करना बहुत easy way में आपको explain करूं, बाकी तो देखो, उपर बहला जाने, तो अब हम लोग क्या पढ़ने वाला है, application of a OSTVOLT dilution low, एलो, एलो, तो दोनों लेने के बाद उनका, केक का value निकालते हैं, उसके बाद alpha निकालते हैं, फिर pH और pH निकालते हैं, तो देखते हैं, क्या value साथी, क्योंकि यह हमारा है, इस ionic equilibrium के chapter में, आगे काम आएगी, ठीक है, तो हम लोग क्या ले लेते हैं, एक वीक, mono, basic, acid, ठीक है, एक यह ले ले लेते हैं, और, एक side goal बेंटा ले लेता हूं, एक, weak, mono, acidic, base, ठीक है, यह ले ले लेते हैं, अब इसका आप example ले लेते हैं, जैसे मालो, example हो गया, क्या, acidic acid ले, acidic acid का formula क्या, CH3COOH, फिर hydrogen cyanide ले सकते हूं, ठीक है, और, weak, mono, acidic, base के अंदर, आप क्या जैसे, ammonia, hydroxide ले सकते हूं, ठीक है, मैं आपको एक बार, in general लेके दिखा पाँ, तो देखो, मैंने, weak, mono, basic, acid, समझ लिया कि इसको, H1, अब मैं तो in general लिया है, आपके पास अगर कोई weak example आये, acid का, तो आप वो माल सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है, तो जैसे ही H1 है, जो इस H1 का आप dilution करोगे, यानि adverse, यह क्या देगा आपको, यह देगा आपको, यह देगा आपको, H positive adverse, plus में, A negative adverse, बड़ा simplify में जा रहा है, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है, अब देखो, इनिशल कंडिशन पें, when T was 0, जो temperature 0 था, तो इसका concentration कीतना था, C, इनका concentration कीतना था, 0, फिर उसके बाद, after dilution, after dilution, क्या concentration कीतना हो गया, C alpha, कितना हो गया, C alpha, यह कितना हुआ, C minus में, C alpha, अभी थोड़ देख पले हैं, उसके बाद, अब according to LMA, LMA के इसाब से, जो K है, इनका जो dissociation constant है, अब देख कोई acid है, तो इस पीकों में क्या रिख दूंगा, K, K का मत्तर क्या हुआ, acid disposition constant, या फिर, ionization constant of this acid, यह बाद clear है, तो यहाँ पर K is equal हो गया, it is equal to concentration of H positive, into concentration of A negative, upon concentration of H, clear, अब H positive concentration कितना है, C alpha, into A negative का भी कितना है, C alpha, upon, C minus C alpha, C common लगे, तो क्या बचेगा, 1 minus alpha, किया थोड़ दर पले से, मोई कानी है, C से C cancel out कर तो क्या बचेगा, C alpha square upon 1 minus 1, alpha, ठीक है, but for weak electrolyte, alpha क्या होता है, very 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 less than 1, किस के लिए, सिर्फ weak electrolyte के लिए, strong के लिए नहीं, ठीक है, तो alpha very very less than 1 है, तो 1 minus alpha क्या बचेगा, approximately equal to 1 हुआ, तो यह मेरी उपुद करता है के लिए, तो K A किसके पलाएगा फिर, 1 minus alpha, तो approximately 1 होगे, तो K क्या लिए, C alpha square, तो एक बात तो आपको याद है, यह होगे, कि एक weak monobasic acid के लिए, अकोडिक को बॉस्फोल दिशन लोग, जो K A है, acid dissociation constant है, वो किसके को राता है, C, alpha square, वे, C is the concentration of that weak acid, and alpha is its degree of dissociation, या degree of ionization, यह बच के लिए है, दूसरी बार, अब यह का क्या आप, नबर बन तो कोईट ही होगे, अलियासा alpha नहीं का लोगे, तो C को यहां दे जाओ, तो क्या बचाएगा, alpha square क्या हो जाएगा, K A upon C, root को यहां, square को यहां, square को यहां, square को यहां, square root of K A upon C, तो यह आगे, आपके इन पात से, equation 1, 2R है, कहा है, यह लिकत, कोई लिकत नहीं है, ठीक है, alpha की value आगे, आप यह काम करते हैं, हमको क्या निकालना है, इस weak, mono, basic acid का pH निकालना है, अब pH निकालने के लिए, आपको क्या चाहिए, है, H positive का concentration चाहिए, और H positive का concentration, after duration कितना है, C alpha, तो मैं लिकालने हमें, H positive concentration की स्टेकल है, C alpha की स्टेकल है, ठीक है, C into, alpha की स्टेकल है, यह वह लिकत, कर दो, alpha is equal to root of K A upon C, तो कर दो, root of K A upon C, तो कर दो, root of K A upon C, तानी क्लियर है, अब यह जो C है, इसको बहु लिकता हम, root C into C एक C से, एक C कंसराओं हो जाएगा, तो क्या बचेगा, यह मारी पस कहा जाएगा, root of K A upon C, यानी आपके पास, जो H positive का concentration था, वो कितना आगया, root of K A into C आगया, या फिर K A into C की power कितना हो गया, 1 by 2 हो गया, तानी क्लियर है, ठीक है, या फिर इसको क्या लिक्व, इसको लिक पावर, 1 by, इसी भी आपको अच्छा से, अब क्या करना हमको, P H निकालना है, क्या निकालना है, या निकालना हमको, P H, तो P H निकालने के लिए हम लोग क्या करेंगे, negative log में लेगे, both sides, clear है, तो एक काम करता हूँ, मैं को एक बार, वो पार्ट क्यूस करना पढ़ेगा, इ दोनों साथ में नेगेटीव लोग लेंगे, तो क्या होना है, H positive का, negative log of H positive concentration is equal to, क्या होना है, नेगेटीव लोग of K A into C, raise to power क्यों है, 1 by 2, बिल्कुल clear, negative log of H positive क्या हो जाथा, P H वोड़ा है, इसीवल to, अब देखो, minus 1 by 2, तो इस पीजीटीटो पावर है, वो खाम पर आगे, ठीक है, क्या बचाएगा, into में, into में, क्या हो जाएगा, log of H, अब देखो, minus मैंने common ले लिया, इसका मतल क्या बच्चा, पावर को मागे जाया, अब लोग में जो multiply होता है, वो क्या हो जाता है, plus हो जाता है, तो log of क्या हो जाएगा, K A, plus में log of क्या हो जाएगा, C, ठीक है, अब अगर इसको में open कर लो, या तो में यहीं कर सकता, pH is equal to minus 1 by 2 into log of K A into log of C, या फिर इसको में क्या कर दूँ, open कर ले तो pH क्या हो जाएगा, minus 1 by 2 log of K A, minus plus minus log of C, क्लिए है, अब देखो, इस minus 1 by 2 इस बरुमें चुपा देखो, negative log of K A क्या होता है, P K A, negative आगे है उ तो pH किसके equal आगया, अब 1 by 2 बली दो, क्या जाएगा, 1 by 2 of P K A, या फिर P K A by 2, फिर minus में कर देखो, जब इसको open किया, तो यह half तो बुली गए, तो half तो लगाना पड़ेगा, तो minus में क्या आजएगा, half log C, ठीक है, यह क्या आगया माने पास, pH आगया, इसका, एक weak monobasic acid का pH निकाने का formula, इसका मतलब जब को तभी भी आपको एक weak monobasic acid देगा, तो आपको क्या देगा, एक तो K का value देगा, अगर K के value दे रहे हैं, तो P K निकालो, negative log of K करते हैं, और एक उसका concentration दिया जाएगा, तो आप pH इसले ही निकाल सकते हो, ठीक है, कोई दिकत है, अगर आपको pH दिया जाए, concentration दिया जाए, तो K का value निकाल सकते हो, और अगर आपको K और pH दिया जाए, तो concentration निकाल सकते हो, ठीक दिकत नहीं है, अच्छे से इसको उतार देगे एक बार, फिर आगे जलते है, ठीक है, चलो, तो मैं इसको मिटा दो, इसको मिटा देता हूँ, और तो मैं से रूप यहां पर, नीचे, नीचे क्या दिकता हूँ, pH कितना आगया माला है आपके, pH आगया क्या, minus 1 by 2 log of kya, log क्या, minus 1 by 2 pka, ठीक है, minus 1 by 2 log of c, 1 by 2 minus कि था नहीं हो, तो क्या था, तो क्या था, तो क्या था यह, 1 by 2 pka, minus 1 by 2 log c, तो यह हमारा pH आगया था, यहां पर, अभी हमने सोल किया था, अब आते हैं तो किस के लिए, 4 weak, mono, acidic, basic, ठीक है, एक्जाम्पल क्या दे सकते हो, जैसे हमने एक एक्जाम्पल दे दिया, यहां पर क्या, ammonium hydroxonic है, ठीक है, लेकिन मैं को आपको एक जनरल में लेके दिखाता तो यहां पर क्या देखा है, तो सबसे पहले देखो, क्या कि आपको, b o h है, क्या है, aqueous है, क्योंकि आपने इसको कहा है, तो dilution पर क्या देगा, तो क्या देगा यह, इस दोचेट हो के b positive, aqueous plus main, o h negative, aqueous, खानी clear है, okay, 20 बाज 0, तो concentration की तरह सी, यह की तरह 0, यह की तरह 0 यह, बिल्कुल यही कहानी है, बस थोड़ा सा चेंग है, तो फिर, after dilution, यह कितना हो गया, c alpha, यह कितना हो गया, c minus main, c alpha, clear है, okay, तो according to log mass action, यहां भी किया था, तो k, आप देखो, k क्या है, यहां पर, dissociation constant है, लेकि इस को dissociate कर रहे हैं आप लोग, base को, तो मैं इसको क्या कर करूँ, kb, तो यहां पर kb किसके इसको हो जाएगा, वो हो जाएगा, आपका क्या, b positive concentration into my oh negative concentration upon my concentration of boh, clear का लिए, अब b positive concentration कितना है, यह देखो, c alpha into a oh negative कितना है, c alpha upon boh का concentration कितना है, c minus c alpha, like c को को क्या रहे है, one minus main alpha, तो c से c cancel out हो गया, क्या बचा हमारे पाद, c alpha square upon one minus alpha, फिर वही से थानी, weak base है, तो alpha क्या है, alpha is very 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 less than one है, तो one minus alpha क्या है, approximately equal to one हुआ, तो kb किसके इकुल हो गया, तो kb is equal to c alpha square, ठीक है, equation number, इसके लिए, यहां कि लिए equation number क्या वही, one more, base के लिए, ठीक है, अब देखो, तो यहां पर, रियात क्या कोई बड़ी बात नहीं है, acid weak, acid के case में k क्या का c alpha square था, weak base के case में kb का c alpha square, एक ही बात है, ओके, अब देखो, तो फिर, alpha square क्या क्या हो गया, c यहां चला जाएगा, kb upon c, इसको यहां दे जाओ, तो alpha क्या हो जाएगा, root of o, kb upon c, या फिर मैं लिए तू, alpha क्या क्या क alpha के बात है, root of kb upon c, clear है, अब देखो, base के case में हों लोग पहले क्या रिकाते है, pOH निकालते है, तो fOH निकालते है, और pOH के लिए और oh negative का concentration, और oh कितला दिया है, c alpha, तो देखो, यहां बात ऐसा है, oh negative का concentration कितला दिया है, c alpha, अब c into alpha का वहले कितला जाएगा, root of kb upon c, इस को मैं लिख सब्दा हूं, root c into c, तो hc स hc लो पुर जाएगा, तो क्या हो जाएगा, यह आपका रहाएगा, root of kv into c, या फिर मैं लिख सब्दा हूं, kv into c k power, 1 by 2, इसका मजब आपके पास जो o h negative का concentration दी बना गया, वो आगया, kv into c k power, 1 by 2, अब सेम काहने यहां पर थी, x positive का concentration था, k into c k power, 1 by 2, फिर, now taking negative look on both sides, I think दुबारों से मैंने की टूप में direct कर दूँ, तो यहां पर क्या आएगा, यह तो जाएगा, p o h, इसके को राएगा, half p kv minus half log c, equation number 3, और यह वाला equation number क्या ले लेते है, कोई डिकत वाली बात नहीं है, acid के case में, weak acid के case में, normal basic acid के case में, pH की value क्या होती, half p k minus half log c, और यहां पर weak base के case में, p o h, p o h की value क्या होती है, half p k b minus half log c, लेकिन अगर weak base के case में, आपको pH निकाल नहीं हो, तो देखो यह आपको पता है, pH plus p o h is equal to 14, तो फिर pH क्या होगा, 14 minus p o h, तो pH क्या से निकालेगे, 14 minus p o h, और p o h की value क्या है, तो इसको अच्छे से उतारी है, फिर हम लोग आगे चलते हैं, चलिए, I think आपको यह बड़े अच्छे से clear होगे होगा, अब आगे हम लोग, कुछ एक limitation पढ़ते हैं, किसकी और stored valuation लोगी, ठीक है, इसकी limitation है, जब तक मैं मिठाता हूँ, तो आप सोचके देखिए कि इस लोगी क्या क्या limitation हो सकती, ठीक है, चलिए, तो भीया देखिए सबसे पहले, आपने लोटिस क्या होगा, कि यह लोग इसके लिए अपनी के बद है, विक लेक्रोलाइट के लिए, इसका मतलब, टलो अपनी कुणैक है, तो सबसे पहले क्रेविंडेशन होगी स्विक स्विक, क्या लिए लिए लेक्रोलाइट के लिए लोगी क्या निक निक्साना है, लोगी का लेक्रोलाइट को ड्रूचन की यूतिए नहीं है, ठीक है, और वीक ग्रूचन процесс अगर आपके पास कोई saturated solution है तो उसके लिए भी ये लोग अप्लाई नहीं होता है उसके लिए क्या अप्लाई होता है solubriti product apply होता है वो आगे हम लोग नेक्स लेक्टर में पढ़ेंगे तो क्या दिखेंगे विएए और ये अखिछेश ल मि्म्हां के लिएक लिए धी वा लिए धी के बसा इसनीड अनुर। ने सिरमन आप्लाई की ट्वा और थाल चेंट के लिए निए अनुर। पुसकी लिए ंसनीड होत में दो स्वास्च लिए शुरुच आपंच सीलुटिये एशॉत्स कि यह भी एप्लिकेबल नहीं है चलो अब उसके बाग हम लोग फैक्टर्स पढ़ते हैं इसके लिए डियूशन ठीक है या फिर क्या बनों है डिक्री ओफ डिसोशेशन यह ओस्ट फोल्ड जो डियूशन लोग है उसको कौन कुछ से फैक्टर स्कारता है इसक्ट करते हैं ठी इसके अप्लिकेबल है यह है एल्सा के ओपर डिग्री ओफ डिसोशेशन के ओपर डिग्री फाइशन तो में डाये कि तू क्या लिग्री ओफ आयो नाई जीशन जैनी खुए है तो सबसे परेटा तक होगे है थे क्या खुर्फ क्यों इंक्रीशन फोगए नंबर दूब इसका मतलब है डीपानी मिलिए दूसरा फेक्टर ही हो गया whats up कोई रहे वाला नम्बर थी करिए नेचर अफ्रॉक अडेच्ट है कर देखो एलेक्ट्रोलाइट हमारे पास दो टाइप के है, कौछ है को स्क्रोंग है और ये कौंता है, वीक है, ठीक है, तो सबसे बहुत है, कि for strong electrolyte, strong electrolyte, alpha कितना होगा, 100% होगा, ठीक है, तो बहुत रुक्ती नहीं है, लेकिन for weak electrolyte, for weak electrolyte, alpha क्या होगा, less than 100% होगा, alpha की value less than 100% होगी, less than 1 होगी, तो alpha को ये भी सक्रिफेक्ट करेगा, electrolyte का nature, number 4 आजाते है, किसके ओपर, nature of solvent, अब देखो, solvent की भीडिपेंड करता है, अब देखो, आखो, electrolyte को, weak electrolyte को, किससे डायूट करते हो, वो भीडिपेंड करता है, ठीक है, अब देखो, solvent को सा लेजते है, अब वाटर के अलावा, कुछ मैं, organic solvent भी ले सकता हूँ, जैसे मैं, बेंजीन ले सकता हूँ, मैं, carbon tetra, fluoride भी ले सकता हूँ, तो फर्चा पड़ेगा, कहते हैं कि, जिस solvent का, die electric constant, यानि, mu का value ज्यादा होगा, तो वहाँ पर, वो solvent, उस weak electrolyte को, ज्यादा, dissociate करेगा, तो मैं die electric constant value, they will increase the dilution of weak electrolyte, ठीक है, अब देखो, die electric constant, क्या, mu, of solubus, अब die electric constant की value, mu की value ज्यादा होगी, तो क्या होगा, degree of dissociation भी क्या हो जाएगा, बढ़ेगा, अब देखो, mu की value बढ़ता है, तो, die electric constant है, mu का, mu यह है, किसका water का, वो होता है, कितना pt1 होता, वो ज्यादा है, ठीक है, अब mu of benzene ले दो, c6s6, वो कितना होता है, 2.5 होता है सर्फ, और mu of carbon tetrafoland, ले दो, वो कितना होता है, 0, इसका मतलत, एक week electrolyte को, अगर मैं, एक तो डालता हूँ water में, और एक डालता किसमे होगा, जब हमने water pool, यह है, जिस solvent, क्योंकि water का, डालता है, जाला है, ठीक है, तो, यह कुछ एक factors है, जो degree of ionization of weak electrolytes को क्या करते है, effect करते है, ठीक है, तो, आज हमने पड़ा किसके बारे में, ओस्ट ओल्ड, dilution, लोग के बारे में पड़ा, ठीक है, I think आपको अच्छ से यह समझाया होगा, अब एक को question, randomly, कुछ एक को question हम लोग करके देखे, ठीक है, चलो, कोशन क्या है, अपको ऊस्पर डेलूशन लोग, इसके बारे में बताता है, अलफा के बारे में, degree of ionization के बारे में, और कौन सा, वीक, वीक electrolyte के बारे में, तो एक कोशन लिखे देखो, कोशन क्या है, वान, क्या ले देख, इफ, यह से बिखे देख 4, 4, 10 raise to power minus 3 molar, X2CO3, X2CO3 क्या होता है, carbonic acid, अब carbonic acid का concentration की क्या बोरा है, 10 raise to power minus 3 molar है, ठीक है, alpha is equal to minus 10%, ठीक है, then what will be its pH, बड़ा ही, simple basic सा कोशन लिया है, ठीक है, तो आपको एक वीक electrolyte दिया, वीक acid दिया, H2CO3, यह dark basic acid, उसका आपको concentration दिया, C का में दिया, और alpha दिया उसना 10%, फिर उसने कोशना है pH, आप तेको इसको करें गेंगे से, सिंपल सी बात है, पहले देखो, कि जो H2CO3 है, डिसोशेट होगी क्या देने वाला है, 2H positive, प्लस में, CO3 2 negative, यह डायक जैसीक acid है, तो यह तो इस monarity को normality में convert करो, जैसे उन्हें बोला ना, कि concentration should be taken in terms of normality, और अगर वैसा नहीं करना चाहो, तो देखो, X2CO3 का concentration की तरह है, 10 raise to power minus 3, तो उसमें H positive का concentration का आगर डबल हो गया, तो यह होगा 2 into 10 raise to power minus 3, और normality नहीं का लोगे, 2, तो यहाँ है 2 into 10 raise to power minus 3, तो कैसे भी ले सिखते हो, यह सिखते हो, यह सिखते हो, जब आपका practice अच्छा हो जाएगा, तो यह सोचने की दूख की नहीं पड़ेगी, तो आपको यहाँ बल, number 1, active positive का concentration कितना दिया है, 2 into 10 raise to power minus 3, चलो, उसके बाद आपको इन्होंने alpha कितना क्या होगा, क्या होगा, half pk minus half log of c, simple सी बाद थी, चलो करते हैं, ठीक है, आप लोग, अब pk का हमारे पास हैं नहीं, नहीं है, तो इक काम करते हैं, सबसे बेल, सबसे बेल, सबसे बेल, सबसे बेल, ठीक है, क्या करेंगे, h positive का concentration का derivation में हमने एक formula पड़ा था, क्या, h positive concentration कि इसके एकोल है, c alpha के एकोल है, clear है, चलो, तो पहले h positive, c, तो चली का हमको, ये तो direct भुझाएगा, c किता दी है, 2 into 10 to raise minus 3 ये, into में, alpha की बेज़र कितनी थी है, 0.1, 0.1 को लिए 2 में, 10 to raise minus 4, तो पास्टी का concentration की कितना आ गया, 2 into 10 to raise कितना होगे, ये, minus 4 होगे, ये कहाने के है, अब आपको क्या नहीं काला है, pH नहीं काला होना है, by taking negative log on both sides, negative log लोगे, तो ये तो क्या में जाएगा, ये लोग, equal to, ये क्या में जाएगा, negative log of 2, और लोग में, multiply क्या आपकर plus, negative log ले रहे हो, minus, negative log of 10 raise to power minus 4, ये होगा आपका pH, अब देखो, लोग 2 की value कितनी होती है, 0.3010, 0.31 तो ये हो गया, minus 0.3, ओके, अब लोग में 10 की power, जो भी रूटी हो आगया रहती है, minus 4 है power, आगया minus 1 क्या में जाएगा, plus 4, तो ये value कितनी आगे, pH कितना आगया, 3.4 में से 0.3 minus 4 कितना आगया, 3.7, बढ़ा ही simple, basic question था, खेक है, चलो, एक तो ये question हो गया, अब एक question और करते हैं, हम लोग आगे, वहाँ लेख देता हो, क्या लेख देता हो, question number 2, मानलो, आपको एक base दिया है, मानलो, एक base दिया है, जैसे मानलो, 4, NH4, 0.8, ठीक है, ओके, उस base के लिए, इनोंने क्या दिया, concentration ने दिया, 10 is to power minus 3 molar, ओके, और उसका जो, kb का value है, 10 is to power minus 5, और अपने को क्या hand out दितरना है, पो इस find out करना है, ऐसे randomly question है, एक base दिया है, एक base दिया है, 10 is to power minus 3 molar, और उसका kb का value दिया, 10 is to power minus 5, तो क्या करोंगे, तो क्या करोंगे, क्या दिया है, और concentration दिया है, लोग बड़ा एक फोर्मुला क्या दिया है, तो week base के लिए, पी ओ कैच निकालने का फॉर्मुला क्या था, half pkb minus half log c, यह फॉर्मुला था, कोई शो है नहीं, तो करता है इसको, half, आप देखो, pkb कैसे निकालते है, negative log of kb, अब kb का जो आप negative log करोंगे, 10 is to power minus 5 का negative log करोंगे, तो कितना आएगा, 5 होएगा, तो half, कितना हो गया है, 5 ह pkb का बेर कितना हो गया, 5 हो गया, minus half log c, c कितना है, 10 is to power minus 3, clear पहनी, चलो, अब 5 by 2 कितना है, 2.5, minus, अब दो 10 की power minus 3, 10 की power minus 3 का log कितना होता है, minus 3, और minus 3, आगे जागे जाएगा, प्लस हो जाएगा, तो plus क्या ही है, 3, और आगे क्या 1 by 2 तो यह हो गया, 3 by 2, और 3 by 2 कितना होता है, 1.5, तो लगा दो यह, 1.5, 2.5 plus 1.5 कितना हो गया, 4, तो B, O, H की वेज़ू कितनी हागे है, हमारे पास, 4 आगे, basic सा question था, ठीक है, और भी बहुत सारे question आपको आपके books में मिलेंगे, या आपके पास को assignment है, वहाँ पर मिलेंगे, ठीक है, अच्छे से solve कीजिए, इसके बारे में, post-world, dilution, लोग के बारे में, अब इसके बाद next हम दरते हैं, इसके water की explanation पढ़ते है, explanation of water, तब तक आप उसको not को लेजे अपने notebook में, ठीलिए, आगे अब हम लोग पढ़ते हैं क्या water की explanation, तो water के अंदर हम लोग देखते हैं कि उसका ionic product की value क्या है, उसके जो ionization constant उसकी value क्या है, तो हम लोग कुछ water के explanation पढ़ते हैं, धहां से देखें क्या है, क्या हम लोगोंने, explanation of, explanation of water, अब देखो, इस chapter में हमको क्या निकालना है, pH निकालना इस chapter में, ठीक है, अब pH निकालना है तो हम basically कौन सा concept यूज़ करेंगे, आरेनियस concept यूज़ तो according to आरेनियस पहला point है, आरेनियस ने क्या बुला कि जो water का, जो pH ateon 7 होता है, यादि इसमें बुला कि water is neutral, जो pure water है, ठीक है, pure water is neutral, अब neutral का मतलब क्या हुआ, कि जिसका pH कितना होता है, जिसका pH कितना होता है, 7 है, तो उसका p お seriously को होता है, 7 है, इसका मतलब pure water के अंदर दूसरी बाद देख नाशे कि प्योर वाटर का कॉनसें कि इतना होता है कि पहले तो लोग यह निकाते हैं तो क्या दिखा है संसें आफो प्योर वाटर रहा जो पहला है। प्रवाटर की मोलरेटी कितनी होती है 55.5 मोल पर लेटर और अगर आपको नहीं पता मैं पर दुबार से आपको बता देखाओ ठीक है अगर हमको प्रवाटर की मोलरेटी निकाल नहीं है अब यह देखो मोलरेटी इसके इकल होती है इसके तर लेना है अपने को यह लेना है इसमें लेना है इन लेटर यह कहले क्लियर है अब देखो नंबर अब मोल के से निकालते हैं गीवल मास पाएं मोलर मास अब एक बार देखो गीवल मास वाटर का मास कितना दिया है कि इंको निक पता ठीकने बात आपको याद रखने चाहिए रोतार का जो होता है व म् सुल यानि प्रवांटर का ऊप्रम एक्वों किरो उन किलोग्रह 5 तो देंसिटी ऑल mulet by density ओं पूल वा rozpadeजy हम वोल क 1975 टी tomorrow अग्रों इस नियुक्ँ है इस या 1 gram per centimeter cubic हो एक ही बारत है ठीक है अब देखो let w यह जो given mass है water का वो कितना लोगे आप कितना भी आप अजूम कर सकते हो कितना भी आप अजूम कर सकते हो मालो मैंने 100 gram ले लिया let w is equal to 100 gram मैंने कितने gram meter ले लिया 100 gram तो मेरको अन्ड़ in water का volume कितना हो जाएगा? a100 ml यह हो जाएगा तो कि य वरokol मैं 1 gram equal to 1 ml है तो 100 gram is equal to 100 ml क्यांके clear अगर आप given weight 10 gram गते हो तो volume कितना हो जाएगा? 10 ml 1 gram गते हो तो कितना हो जाएगा? 1 ml कोई random एने तो मालो मैंने लिया 17 gram water अजूम कर लिया तो वोल्यूम कितना हो जालेगा 70 यानि कोई फरक नहीं पड़ेगा अब कितना भी वेट वाटर का अज्यूम कर सकते हो अब देखो उसके बाद अब हम लोग क्या निकाले हैं पर मुलारीटी तो मुलारीटी किसकी कुल हो गया इवन वेट आपने किता ले लिया 100 ग्रम अपन मॉलर वेट वाटर का मॉलर वेट कितना होता है 18 एक्स टू वो दो हैंडोरन का और 16 ऑक्सिजन का कितना हो गया 18 हो गया है अपन क्या है वोल्यूम कितना है 100 ml किसमे करना है लेटर में तो यहां के डिवाइड में है उपर जाके मॉल्टिप्लाइब हो गया तो 100 इंटू 10 कितना हो जाएगा 1000 तो आपके पास क्या आ गया 1000 अपन में 18 तो 1000 को 18 से आप डिवाइड करते हो तो वेल्यू कितनी आती है 55.5 और यह क्या है इसका क्या है मॉलर इसके इसके यूनित क्या हो मॉल पर लेटर आपके पास है 55.5 मॉल पर लेटर तो प्यूर वाटर का कॉंसेंट्रेशन कितना होता है 55.5 मॉल पर लेटर होता है यह तानी क्लिए है अच्छे से इसको समझ लो उतार लो अलागी यह मॉल कंसेक्ट में था लेकिन चलो एक बाद दुबार से बताते है क्या देखा है concentration of pure water इतना है मारे पास it is equal to 55.5 मॉल पर लिल्टर इसका मतलब वन लिल्टर वो यूम में वन लिल्टर वाटर में कितने मॉल ह्टवल है मारे पास 55.5 मॉल है अब देखो मोल का मतलब क्या है वो गेटरो नमबर तो क्या मैं इसको लिख तूम इसको 55.5 ने इसको एक बार एक्वेशन नमबर वन करो ठीक है 10 place to power minus 7 अगला लिख्या ह्या हाँ ट्रेशन ऑफ you psychic of course इननर वातर कित्रहा है 10 is to power minus 7 अब कंदेरोय आगे 10-11 क्या है यक है मोल पर लीटर में सर व लिद्वाते व एक्षब की फोजीटिव आएंस ते इस heong सब्सक्राइब नीग सेवार अवट्रीज काषिट है कि एंग पार निए कि पार माइंस तो पार गॉट्र प्रिजटिटिव यह एंग वार्ट इटना है नियू प्रिजिल पार भन पर उनसर दिर सेवन पर अब 10 is 2 पर माइनस 7 मोल, मोल को मैं कहा लिदू यहाँ पर, अब इस इक्वल वोल्यूम में कितने तो water molecules है, और कितने आपके पास क्या है, यहाँ पर यहाँ पर यह क्या है, आपके पास, नमबर ओफ एक्वल पॉजिटिव, अब इसके कुल है, 55.5 L, ठीक है, ओके, और यहाँ पर यह क्या है, आपके पास, नमबर ओफ एक्वल पॉजिटिव आइंस, किसमें, इन वन लिटर वाटर में कितना है, 10 इस तो पार माइनस 7, यहाँ यह कहनी के लिए होगी, आपको पॉजिश हो नहीं है, अब एक काम करो, हम एक साइड में को ले लेते हैं क्या, एक पॉजिटिव आइंस, और एक इन लिटर है, वोजिटर है, उसको छड़ा ही नहीं है, तो निटर वाटर में कितने एक्वल मॉलेक्यूल्स है, कितने इस तो मॉलेक्यूल्स है, 55.5 न है, कोई इसो नहीं, और देको न है, न है कैसला अब यह 10 इस तो पार माइनस 7, यहाँ पर आके क्या हो जाएगा, 10 इस 55.5 into 10 raised to 7, इसका क्या मत्लब हुआ? इसका मत्लब हुआ आक, आक, 55.5 into 10 raised to 7 molecules of water, यहाँ, 55.5 into 10 raised to 7 molecules तो में इसका मत्लब यहाँ वाटर का दिसलिशईशन बहुत मिंख है अब देखो हमको क्या निकाला है डिसोशेशन निकालते है डिक्री ओप इसको डिक्री ओप बोल सकते हैं यहीं बात है ठीक है इसको किससे रिप्रजेंट करते हैं हम लोगों यहां पर आलफा की स्टीक कुल हो जाएगा अब आलफा नंबर ऑस पोजीटिव फान अपोर नंबर ऑफ एक टो मॉलिटूस ठीक है यह लिखो मैं आपके काली तुप इस नंबर ऑफ एच पोजीव आएज अपोर फोर एक्स जू ओम एक अने कलिये है अब एक्स-पोजिटिव इस इतने अरे पास ओन आगे निकाले उसक तो यह सब्सक्राइब करना चाहिए अब आंड भेड क्पशी प्ड़ेखान दूंस विश्ट सब्सक्राइब इन जलंगा इन्ट्राइब यह वन लीटाइब वां यूर्ख कितने एक बार्म अगानी है बार्म टॆ अपनेगी तो आने चाहिए अब फब्सक्राइब पूपर जाए क्या हो जाएगा तो वाटर का जो डिस्टोशिएशन है डिकरी ओफ डिस्टोशिएशन है डिकरी ओफ डिकरी ओफ डिकरी ओफ अलफा कितना आता है तो बड़ा ही वीप है चलो इतना आपको अपको अगे चलता हूं मैं इसको मिठाता हूं अचरी लुटी है or water का निकालते हैं आउनीक प्रोड़क्ट निखालते हो दोनमें कबेर करते हैं रहे होन कंभा तो शुमाहम आ पूप हिए ने ओस्टोणख कि क्या देने वाला है sleए वो अट किलियों है तो यहां पर बिस वाटर का जो अइधियाशनيل कोंस्टिक की किसके को रो जाएगा? Concentration of products upon concentration of products बिल्कुल केर है, ठीक है? Where? Where के इस दा? Where? के इस दा? Ionization या dissociation हो सकते हो Ionization यागर? Dissociation Concent of products यह बात clear है? चलो, अब उसके बाद क्या करेंगे लिए पध्यान से? तो K is equal to H positive का concentration कीता है water में? 10 is to power minus 7 mols per liter into O negative concentration यह कितना होगा? उतना ही होगा upon water का concentration कीतना होता है? 55.5 mol per liter होता है यह काने clear है? चलो, अब देखो अब इसको अगर हम आगे solve करने होगा है इसको हम लोग solve करें तो देखो कितनी value आएगी? Is equal to यह कितना होगा? 10 is to power minus 7 into 10 is to power minus 7 यह होगा 10 is to power minus 14 upon में कितना होगा? 55.95 अब पॉपर लिख तू 100 अब उन क्या है? 55.5 100 को 55.5 से divide करते हो तो value कितने आती है? 1.8 तो यह आपके पास जो K की value कितने आ गई 1.8 into 10 to raise minus 6 आ गई यानि water का dissociation constant की value कितनी है 1.8 into 10 to raise minus 6 नहीं, minus कितना हुआ? 16 यानि बहुर दी weak dissociation हो रहा है इसका यह कहली के लिए है, अब थोड़ा आगे चलते हैं, आगे क्या चलते हैं, हमने क्या लिकाला water का dissociation question निताला है अब हम लोग क्या निकालते हैं, Ionic product of water, वह यहां पर लिखते हम क्या? Ionization constant of water, यह निकाला है, ओके अभी क्या निकालेगे water का? ठीक है, अभी निकालेगे क्या? Ionic product of water, अब देखो, वही safe कहाने निताला है कि जो H2O है, dissociate होके क्या देगा? H positive plus में OH negative देगा, बिल्कुल कलियर है तो K की value इसके को लोगे, K is equal to H positive concentration into OH negative concentration upon H2O concentration, बिल्कुल कलियर है? ठीक है ना? चलो, अब इस H2O concentration को यहां ले जाओ, तो क्या बजाएगा? K into H2O concentration is equal to H positive concentration into OH negative concentration, अब इस H2O को में क्या लिख देगा? K into H2O concentration को हमनों क्या लिख देंगे? KW, और KW को हमनों क्या बुलेंगे? Ionic product of water, क्या बुलेंगे इसको? Ionic product of water, किसके को लाएगा? H positive concentration into OH negative concentration, लेक्टू, बिल्कुल क्या बुलेंगे? Ionic product of water, क्या बुलेंगे, क्या बुलेंगे, इसको मिटा दिया जाए, इसको बुलेंगे, अब देखो यहाँ पड़, कि तो KW है, KW किसके को लाएगा? Water में H positive concentration कितना होता है? 10 raise to power minus, into OH negative का भी उतना, तो KW की value हमाले पास कितनी आगे? 10 raise to power minus 14. कितनी आगी? 10 raise to power minus 14. अब देखो, water का जो ionization constant की value कितनी है? 1.8 into 10 raise to power minus 16. और water के जो ionic product की value कितनी है? 10 raise to power minus 14. It means, it means, it means, for water, KW is always greater than K. Water का जो ionic product का value है, 10 raise to power minus 14 है, और 10 raise to power minus 16 है, ज्यादा value कों से हुई? यह हुई. तो water के ionic product की value, water के ionization constant से हमेशा क्या होती है? जाता होती है. यह कहानी बिल्कुल clear हो गई. ठीक है? वेल्यू देखो, minus 16, 10 raise to power minus 16, 10 raise to power minus 14 है. इसका मतब बहुत ही weak electrolyte है. Pure water is a very weak electrolyte. It is a bad conductor of electricity. क्योंकि out of 55.5 into 10 raise to power minus 7 water molecules, there is only one X positive है. इसका मतब बाटर का dissociation बहुत थी. यहनी मैं negligible goes कहाँ. कानी clear हो गई? ठीक है? तो छोड़ा water के बार में हम लोगी पड़े. अब देखो, आगे देखो. अब देखो, इहां पार, यह का है माने पास? के ड़्यू किसके कोल है? Concentration of H positive into concentration of OH negative. इसी को लिए लेपे, KW किसके कोल है? H positive concentration into man OH negative concentration. This is ionic product of water. अब यह काम करते हैं, गोंग साइड में negative log ले ले लेते हैं. का करेंगे लेंगे लाओ? By taking negative log on both sides. एक है? तो केड़ों के आजाएगा? Negative log of KW is equal to negative log of H positive concentration. यह क्या है? अब देखो negative log of KW क्या होगा है? पॉच पॉच तो प्लस मैं पिछे क्या प्रचों थी इता हो तो देखो प्लस में पी ओएच के इकुल आता है चैने बात पुए हो गई दूसरी पार दिखो यहां पर यहीं से में ले शिताँ है जी एई शिताँ नेगरिटी अजी पार मैं प्लस पर मिन दया है तो आपके पास PKW की वैल्यू कितनी आ गई 14 यह कालिक के लिए है चलो अप्छड़ और आगे चलते हैं अब वाटर में देखो इन वाटर एन वाटर एन वाटर एक्च पोजिटीव कोंसेंट्रेशन इस इक्वल टू और वो किसके कोल है 10 इस दू पार माइनिस 7 के कोल है बिल्कुल क्लियर है तो एक काम कर सकते है तो फिर H positive by negative लोग लेंगे तो यह क्या हो जाएगा? pH हो जाएगा, किसके कोल हो जाएगा? 7 हो जाएगा तो pH इक्वल टू POH इक्वल टू 7 कब हो? अधर room temperature मालोग इतना मालेते है 25 degree celsius water का pH और POH किसके कोल होता? 7 होटी room temperature है, water का है, neutral है यह कहानी clear है, चलो अब फोड़ा सब्सके कोल होता है अब देखो क्या कि हम लोग रहे? pH प्लस में pH कोल होता है अब इसको आगे चलता है pH और pH दोनों से हो है तो इस pH को मैं रिप्लेस कर तो pH से तो क्या हो जाएगा pH प्लस में pH किसके कोल हो गए यह 2 pH किसके कोल Pkw तो आपका जो pH आगया तो क्या आगया? Pkw बाई में 2 आगया clear है? ठीक है? similarly तो water के अदर जो Poh हो जिसके कोला जाएगा वो भी आजाएगा Pkw बाई में 2 कोई issue नहीं हो इसका मतब कि pure water का जो pH है कितना होता है? 7 होता है और Pohb कितना होता है? 7 and Pkw वो कितना होता है? 14 होता है कोई दिक्ट नहीं है आपका से निकाल सकते हो pure water का हमने का निकाल लिया? कितना होता है? 10S to part minus 40 pure water का हमने ionization constant निकाल लिया 1.8 into 10 to raise minus sensor 16 ये भी निकाल लिया हमने तो water के बारे में पूरी detail निकाल लिया होता है अब एक शिक रहेगी यहाँ पर अब देखो कि जैसे जैसे क्या काम करोगे आग तो temperature को increase करोगे temperature को increase करोगे dissociation क्या होता है? increase होता है यह एलफा क्या हो जाएगा increase हो जाएगा देखो जहां से ठीक है? यह लिको में ठीक है क्या है? अगर हम लोग temperature को increase करते हैं तो alpha क्या हो जाएगा? increase हो जाएगा degree of dissociation क्या हो जाएगा? यह बढ़ेगा तो active positive and OH negative concentration यह भी क्या हो जाएगा? increase हो जाएगा और यह increase होगा तो ionic product of water है वो भी क्या हो जाएगा? increase हो जाएगा और वो increase होगा तो जो pkw है वो क्या होगा sir? क्योंकि ionic product of water है hotel की power negative में है तो उसका pkw आएगा decrease हो जाएगा तो कहते हैं कि at 90 degrees Celsius and above और देखो आएगा temperature क्या बढ़ा देगा तो वहाँ पर h-positive का concentration हो हो जाता 10-12 में 6 हो जाता अब water में कितने h-positive है क्योंकि स्केपल होगा ionic product of water होगा h-positive concentration h-positive concentration at 90 degrees Celsius 90 degrees Celsius and above 10 is to power minus 6 O is negative का पी उतना तो total कितना हो है 10 is to power minus 12 तो kw2 कितना आगे आपके पास 10 is to power minus 12 है अब दोनों साथ नेगटिव लोग लोगे तो आपका जो p kw2 है वह कितना जाएगा वह 12 आजाएगा वह कितना जाएगा 12 तो water का पी-ेच है वह कितना हो जाएगा 6 हो जाएगा अब कुस्टन होता है कि जब temperature ही हो जाता है तो water का पी-ेच कितना हो जाएगा 7 से 6 हो जाएगा अब 7 से बिलोग पी-ेच को हम लोग क्या हो आपके स्थी तो क्या वाट आशे निक हो जाएगा No, water का nature अभी भी क्या रहेगा Neutral ही रहेगा Nature of water अभी भी क्या रहेगा Neutral संत्यों pH को कम हो गया 7 से 6 हो गया अब तो neutral हो जाएगा अच्छी नहीं स्था अब जाज जो हमारा pH scale था पहले 14 का था लेकिन अब पी-ेच की वाट रहेगा कितना ही 12 वाज जी है हमारा pH scale 12 का हो गया काहने clear है तो यह high temperature पी यह condition होती है कि temperature बढ़ने पे degree of dissociation बढ़ता है वह बढ़ता है इसका मतब H positive और OH negative आयन का concentration increase होगा वह increase होगा तो i-li product increase होगा और वह increase होगा तो क्या होगा PKW decrease होगा काहने clear है बटन वाटर क्या रहेगा क्योंकि P scale कितला 14 से घटके 12 का होजायता 12 का midpoint is 6 6 means midpoint means neutral तो यह neutral पही है 6 पही है So water remains neutral तो यह था explanation of water अच्छे से note करेजिये तो हम लोग आगे बढ़ते